Namaskaar Dosto, स्वागत है आपका Creed Investor पे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे टॉप थ्री स्टॉक्स जो Electric Vehicle ईवी के सेक्टर में आने वाले समय में बहुत बड़ा धमाका करने वाले हैं। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम ईवी से रिलेटेड कुछ डेटा को जान लेते हैं, जिससे कि Electric Vehicle से रिलेटेड स्टॉक में इन्वेस्ट करने में आसानी हो। दोस्तों, 2025 तक इंडिया के Electric Vehicle ईवी मार्केट में लगभग पचास हज़ार करोड़ तक एस्टिमेटेड माना जा रहा है और इसके साथ ही साथ टू और थ्री व्हीलर्स Electric Vehicle की मांग बढ़ने वाला है आने वाले समय में। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हो दोस्तों कि India's electric vehicle EV market is estimated to be fifty thousand crore opportunity by twenty twenty five. दोस्तों, ऑटोमोबाइल सेक्टर की बात करें तो इसमें मिडिल क्लास और यंग पॉपुलेशन के राइज होने के परिणाम स्वरूप काफ़ी तेज़ी देखने को मिली है। एक रिपोर्ट के अनुसार अक्टूबर 2021 में पैसेंजर व्हीकल जैसे कि टू और थ्री व्हीलर व्हीकल की प्रोडक्शन twenty two lakh forty fourteen thousand seven hundred forty five unit तक प्रोडक्शन पहुंच गई है। तो आप इसी बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आने वाले समय में ईवी सेक्टर में कितना बड़ा बूम देखने को मिल सकता है। दोस्तों, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में अपना इंडिया वर्ल्ड में पाँचवें नंबर पर है। बढ़ते हुए डिमांड को देखते हुए सेवरल ऑटोमेकर्स कंपनी इसमें इन्वेस्ट करना शुरू कर दिया है ईवी के वेरियस सेगमेंट में। दोस्तों, वेरियस सेगमेंट से हमारा ये मतलब है ईवी के लिए कि auto manufacturing, EV charging station, battery manufacturing, auto parts and EV softwares. नवंबर 2022 में इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन और टू अदर ऑयल फर्म्स ने 22,000 Electric Vehicle चार्जिंग स्टेशन अगले तीन से पाँच साल में इंस्टॉल करने का अनाउंसमेंट किया है। अब बढ़ते हैं उन टॉप थ्री स्टॉक्स की तरफ। दोस्तों, हमारा पहले नंबर पे स्टॉक्स है टाटा मोटर्स। जैसा कि हम जानते हैं, टाटा मोटर्स इंडिया का लार्जेस्ट Electric Vehicle मैन्युफैक्चरर है, तो इसमें तो कोई दो राय है ही नहीं कि टाटा मोटर्स ईवी के मैन्युफैक्चरिंग में पीछे रह जाए। दोस्तों, हाल ही में टाटा मोटर्स ने Electric Vehicle के लिए subsidiary company Tata passenger electric mobility का फॉर्मेशन किया है, जो कि पैसेंजर इलेक्ट्रिक और हाइब्रिड व्हीकल पर फोकस करेगी। लास्ट क्वार्टरली रिजल्ट में टाटा मोटर्स को 14.7% ईयर ओवर ईयर रेवेन्यू में इंक्रीज देखने को मिली थी इसके डोमेस्टिक पैसेंजर व्हीकल और कमर्शियल व्हीकल बिजनेस में। दोस्तों, कंपनी की फंडामेंटल्स को देखें तो मार्केट कैप है one lakh seventy five thousand two hundred eight crore बुक वैल्यू है one hundred thirty five rupees, R O E है minus twenty two point nine percent, return over one year है one hundred fifty six percent, return over five year है minus zero point five zero percent. Debt यानी कि कंपनी पे कर्ज है one lakh forty eight thousand eight hundred seventy two crore. दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं एक बात बता दूं कि इस सेक्टर के कंपनी में आपको डेट यानी कि कर्ज बहुत ज़्यादा देखने को मिल सकता है, क्योंकि इस सेक्टर में यानी कि ऑटो मैन्युफैक्चरिंग के सेक्टर में इन्वेस्ट इन्वेस्टमेंट बहुत ज़्यादा होता है, इसीलिए कर डेट भी आपको शायद हो सके तो ज़्यादा से ज़्यादा देखने को मिल सके। कम कंपनी के पास रिजर्व है forty three thousand nine hundred eleven crore, total asset है three lakh fourteen thousand one hundred thirty five crore. Promoter holdings की बात करें दोस्तों तो 46.4 परसेंट है। दोस्तों सेकंड कंपनी है हमारा Mahindra and Mahindra. Company EV के सेक्टर में एक बड़े बदलाव पर बेट कर रही है। कंपनी ने फ्यूचर में 30 बिलियन रुपीस इन्वेस्ट करने का योजना बना रही है ईवी के फील्ड में। हाल ही में कंपनी ने ईवी के बिजनेस के लिए रिलायंस के ज्वाइंट वेंचर जियो बीपी के साथ टाई अप किया है, ताकि Electric Vehicle के लिए ईवी चार्जिंग का सॉल्यूशन निकाला जा सके। और इन पार्टनरशिप के जरिए कंपनी को उम्मीद है कि 2027 तक भारत में उसकी कुल बिक्री में Electric Vehicle का, का हिस्सेदारी लगभग 20 परसेंट तक का हो सके। सितंबर 2021 में कंपनी के रेवेन्यू में 12 percent year over year increase देखने को मिली है। भले ही सेमीकंडक्टर के ग्लोबल शॉर्टेज होने के बावजूद, लेकिन सेमीकंडक्टर के शॉर्टेज के कारण कंपनी के प्रोडक्शन और सेल्स में दोनों में प्रभाव पड़ा है दोस्तों। अब देखते हैं दोस्तों कंपनी की फंडामेंटल्स को। मार्केट कैप है one lakh three thousand four hundred twenty seven crore, book value है दोस्तों three hundred forty seven rupees, R O E है four point four five percent, return over one year है eleven percent, return over five year है six point two seven percent. Debt यानी कि कंपनी पे कर्ज है seventy eight thousand nine hundred eighty crore, reserve है कंपनी के पास forty two forty two thousand five hundred fifty seven crore. Total asset की बात करें तो निकल के आ रहा है one lakh sixty five thousand nine hundred forty two crore. Promoter promoter holdings की बात करें तो नाइनटीन पॉइंट फाइव परसेंट है। फेस वैल्यू कंपनी की है फाइव रुपीज़। नेक्स्ट कंपनी है Hero Moto Corporation. Hero Moto Corporation अपने कंट्री की लार्जेस्ट टू व्हीलर मैन्युफैक्चरर है। कंपनी का मेजोरिटी स्टेक अथर एनर्जी में है, जो कि इंडिया की टू व्हीलर ईवी रेवोल्यूशन में सबसे आगे है। दोस्तों कंपनी की फंडामेंटल्स को देखें तो मार्केट कैप है 49,652 करोड़। बुक वैल्यू है 787 रुपीज़। आरओई है 18.7%। रिटर्न ओवर वन ईयर है minus eighteen point four percent. Return over five year है minus four point one five percent. Debt यानी कि कंपनी के पास कर्ज, कंपनी पे कर्ज है 617 करोड़। टोटल असेट की बात करें तो 23,426 करोड़। प्रमोटर होल्डिंग्स है दोस्तों 34.8%। तो बस दोस्तों फिलहाल वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है दोस्तों कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। धन्यवाद दोस्तों।